नमस्कार welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ आज के समय दुनिया में मोस्ट फॉलो रिलीजन है क्रिश्चियनिटी और आधे क्रिश्चियंस आपको मिलेंगे कैथोलिक, और कैथोलिक क्रिश्चियंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रिलीजियस फिगर है pope फ्रांसिस। और इन्होंने रिसेंटली ये कह दिया कि देखिए Ukraine War की असली वजह तो ये है कि NATO लगातार भौंक रहा था russia के दरवाज़ों पर, और लिटरली इन्होंने यही लैंग्वेज यूज़ करी है कि NATO was barking at Russia's door. इसी वजह से पुतिन को मजबूरी में आकर अटैक करना पड़ा यूक्रेन को। यहाँ पर आप देख पाओगे ये आर्टिकल है, NATO's barking at Russia's door might have caused Ukraine war. ये आर्टिकल्स आपको हर जगह मिलेंगे, दुनिया भर के मीडिया ने इसको कवर किया है, ऑफ कोर्स अलग अलग तरीके से। यहाँ पर आप देख पाओगे फॉक्स न्यूज़ जो यूएसए में माना जाता है थोड़ा सा राइट विंग मीडिया है, ये यहाँ पर कह रहे हैं कि Pope Francis suggests the barking of NATO at Russia's door may have forced Putin to invade Ukraine. Whereas आप अगर वॉल स्ट्रीट जर्नल का आर्टिकल देखोगे ना तो वहाँ पे बार्किंग जो भौंकने वाला वर्ड है ये इन्होंने हटा दिया है, ये थोड़ा सा माइल्ड होके यहाँ पे हेडलाइन लिखते हैं कि Pope says NATO might have provoked Russian invasion of Ukraine. तो डिस्कस करते हैं इस वीडियो में कि रिसेंटली यहाँ पर हुआ क्या है, pope फ्रांसिस लिटरली यहाँ पर russia की साइड क्यों ले रहे हैं। एक्चुअली ये जो मैंने आपको स्टेटमेंट्स दिखाई हैं ये तो बहुत कम है, अभी आप बाकी की स्टेटमेंट्स देखोगे you will be truly shocked कि जो मेन स्पिरिचुअल लीडर हैं कैथोलिक्स के ऑल ओवर द वर्ल्ड वो इस तरीके से बात करेंगे Ukraine War के बारे में। तो काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा, a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin आपसे एक प्रश्न पूछूंगा, ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, ये जो टर्मिनोलॉजी है काफ़ी न्यूज़ में रहती है, आपको बताना है कि ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो आज के समय न्यूज़ में है ये रिसेंटली इंडिया ने किसके साथ साइन करी थी। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन यूएसए, यूएई, इजराइल या फिर डेनमार्क। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ पहली बात तो यहाँ पर मैं ये ऐड कर दूं कि pope फ्रांसिस सिर्फ एक रिलीजियस लीडर नहीं है, ये आप कह सकते हैं एक तरीके से प्रेसिडेंट है वेटिकन सिटी के। वेटिकन सिटी अपने आप में एक माइक्रो स्टेट है, एक छोटा सा देश ही है जो आपको इटली की कैपिटल रोम के बीचों बीच मिलेगा। तो pope फ्रांसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार वर्ल्ड लीडर्स इनसे मिलने के लिए आते हैं, बहुत ही ह्यूमिलिटी से मिलते हैं इनसे। आपको याद होगा पीएम मोदी जब लास्ट टाइम रोम में गए थे तो इस तरीके से मिले थे pope फ्रांसिस से। और कोई भी वर्ल्ड लीडर, चाहे जो बाइडन हो, उससे पहले जब ट्रंप प्रेसिडेंट थे, जो भी मेजर वर्ल्ड लीडर हैं एक बार pope से मिलते हैं, क्योंकि इनका इन्फ्लुएंस ही वेस्टर्न वर्ल्ड में इतना बड़ा है। अब pope फ्रांसिस ने पहली बात तो यहाँ पर यह कह दी कि देखो मेरे हिसाब से जो यूक्रेन में हो रहा है आज के समय, इसके पीछे वेपन एक्सपोर्ट करने वाली जो कंपनीज हैं वो भी हो सकती हैं। लिटरली मैं चाहता हूं आप जो आर्टिकल में एग्जैक्ट वर्ड्स है ना ये देखें। मुझे लगता नहीं है कि Ukraine War को लेकर किसी मेजर फिगर ने, पॉपुलर फिगर ने इतनी बेबाकी से जवाब दिया होगा। अब इस आर्टिकल में आप देखोगे नीचे इन्होंने यहाँ पर यह बात मेंशन कर दी कि देखिए यूक्रेन को वेपन हमको देने चाहिए नहीं देने चाहिए, इसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता। वेपन्स का जो सौदा होता है ये अपने आप में एक स्कैंडल होता है। और आगे ये कह रहे हैं कि I can't answer whether we should provide Ukraine with weapons और not, I am too far away to the question whether it is right to supply the Ukrainians, there are international interest in every bit.
हर जगह इंटरनेशनल इंटरेस्ट हैं, कहीं ना कहीं बिल्कुल बाहर के लोग होंगे जिन्होंने ये कॉन्फ्लिक्ट बनाई है अपने प्रॉफिट के लिए। यहाँ पर आप देख पाओगे in Ukraine it was the others who created the conflict. बहुत ज़्यादा इन्होंने ओपनली कह दिया है कि दुनिया में जो मेजर डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो हथियार बनाने वाली कंपनीज हैं, इन दी एंड वही सबसे ज़्यादा बेनिफिट करेगी यूक्रेन वॉर से। और एक्चुअली हुआ यही है। इस पर आपको कई आर्टिकल्स मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये द इंडिपेंडेंट का आर्टिकल है, war in Ukraine is a gold rush for western arms maker. ना सिर्फ अमेरिकन लोग ज़्यादातर इसमें ब्लेम यूएस को ही करते हैं, मगर मैं कहूँगा यहाँ पर फ्रेंच डिफेंस कंपनीज, उसके अलावा यूके की डिफेंस कंपनीज, सब लोग मेजर डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट्स पकड़ रहे हैं। जो देश वेपन्स नहीं परचेज करते थे, उनका डिफेंस बजट बहुत कम होता था, अचानक से billions and billions of dollars खर्चने को तैयार हैं। और अभी तो ऑर्डर आने बाकी हैं। अभी तो क्या है कि यूरोप में कई देश हैं, फॉर एग्जांपल रोमेनिया है, उसके अलावा you know Slovakia है, हंगरी है, ये अभी बजट बनाएंगे और अगले साल आप देखोगे कि ये बहुत ही बड़े स्केल पर वेपन्स परचेज करने वाले हैं यूएस से, यूके से, बाकी कंट्रीज से। ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि जर्मनी ने ऑर्डर भी दे दिया है एफ थर्टी फाइव फाइटर जेट्स का, और जर्मनी ने यह भी कह दिया है कि पहली बार कई सालों में ये अपना जो टोटल बजट है उसका टू परसेंट स्पेंड करेंगे ऑन डिफेंस। डोनाल्ड ट्रंप ये बात कह कह कर थक गए थे। जर्मनी को इन्होंने काफ़ी बार बोला कि आपको अपना डिफेंस बजट बढ़ाना होगा, जर्मनी ने नहीं सुनी। अब यूक्रेन के साथ जो हो रहा है वो देखकर जर्मनी अचानक से मान गया। अपने आप में आप कहोगे मिराकल है। बैठे बैठे लॉकहीड मार्टिन को पैंतीस एफ थर्टी फाइव का ऑर्डर मिल गया है और अभी अगेन शुरुआत है। आप देखोगे लॉकहीड मार्टिन और वेरियस और जो इनकी कंपनीज हैं, बोइंग, इनसे बहुत सारा डिफेंस इक्विपमेंट परचेज करेगा, क्योंकि अब आपके सामने ही है यूएस कितने बड़े स्केल पर लगातार वेपन्स प्रोवाइड कर रहा है यूक्रेन को कि लो जी ये आपके लिए जैवलिन, ये थोड़ा सा और वेपन लो, मारो रशियंस को मारो। अब इस सब की वजह से हो क्या रहा है कि यूएस का जो खुद वेपन स्टॉक पाइल है ये काफ़ी हद तक खत्म हो रहा है। और बाइडन ने रिसेंटली ये भी कहा है कि मुझे काफ़ी सारे बिलियन डॉलर, करीब तीस से भी बिलियन डॉलर एक्स्ट्रा चाहिए ताकि मैं यूक्रेन वॉर को संभाल पाऊँ। इसमें से बहुत सारा जो अमाउंट है ये लॉकहीड मार्टिन, बोइंग, इन सब कंपनीज को जाएगा ताकि ये एडवांस्ड अत्याधुनिक जो वेपन्स हैं ये प्रोवाइड कर पाएँ यूएस मिलिट्री के स्टॉक पाइल के लिए। और इसलिए आप देखोगे जो भी मेजर डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स हैं यूएस में, पिछले कुछ महीनों में इनके स्टॉक्स भी काफ़ी हद तक उठे हैं, इनकी री रेटिंग हुई है। जो भी मेजर फाइनेंशियल कंपनीज है सबने कहा है कि लॉन्ग टर्म में अमेरिकन डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स बहुत प्रॉफिट कमाने वाली हैं, इनके शेयर्स ले लो। तो ये देखिए बिल्कुल हमारे सामने हुआ है, इसको हम इग्नोर कर नहीं सकते। मगर देखिए कई लोग ये बात ओपनली बोलते नहीं थे इस डर से कि बैकलैश आएगी। लोग कहेंगे कि देखो आप यूक्रेन का जो दर्द है ना उसको आप इग्नोर कर रहे हो, आप ये बात छुपा रहे हो कि russia क्रूरता कर रहा है। russia देखिए बिल्कुल क्रूरता कर रहा है, नो डाउट अबाउट दैट।
मगर ये सारा जो इशू है ये शुरू कहाँ से हुआ था ये नहीं हम भूल सकते। और अगर आप सोच रहे हैं pope फ्रांसिस इतने ज़्यादा आउटस्पोकन कैसे हो गए, ऐसी बातें तो कोई वेस्टर्न कोई लीडर कह लो, कोई फेमस फिगर कह लो, ऐसा कोई बोलता ही नहीं है। तो देखो मैं आपको ये बता दूं कि pope फ्रांसिस पहले pope है कैथोलिकिज्म की हिस्ट्री में जो साउथ अमेरिका से आए हैं। नहीं तो यूजुअली आप अगर देखो जो भी pope बनते हैं या तो यूरोप से बनते हैं, बेसिकली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से बनते हैं। ये पहले pope थे जो सदर्न हेमिस्फीयर से आए थे। और कई टॉपिक्स हैं जिन पर in the past Catholic church कुछ खास बोलता नहीं था, फॉर एग्जाम्पल ड्रग्स, कैपिटलिज्म का इशू, होमोसेक्सुअलिटी। मगर देखा गया है कि pope फ्रांसिस ने इन सब इशू के बारे में बोला है। और कई मामलों में तो देखिए pope फ्रांसिस इतने लिबरल साबित हुए हैं, लिटरली इनको कहा गया है कि शायद इतिहास में ये सबसे ज़्यादा लिबरल कैथोलिक लीडर हैं जो खुल के बात करते हैं, डरते नहीं हैं। कि एक बार को अमेरिका में जो एक्सट्रीम राइट विंग लोग हैं, जो बहुत ज़्यादा हार्डकोर कैथोलिक बिशप्स हैं, उन्होंने काफ़ी बार ये भी कोशिश करी कि pope फ्रांसिस को इनकी पोस्ट से हटाया जाए, क्योंकि ये एक सर्टन लाइन नहीं फॉलो करते, खुद ही जो इनके मन में होता है ये बोल देते हैं। और ऐसा नहीं है कि pope ये स्टेटमेंट देकर चुप हो गए, इन्होंने आगे यहाँ पर यह भी कहा है कि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द मैं russia जाऊँ। और देखो ज़्यादातर माना जाता है कि pope फ्रांसिस जो कैथोलिक्स है उनके स्पिरिचुअल लीडर है, मगर russia में भी जो बाकी क्रिश्चियन पॉपुलेशन है इनकी बात सुनती है। कोई भी क्रिश्चियन आप देख लीजिए pope को काफ़ी रिस्पेक्ट से देखता है। तो जब ये russia में जाएंगे ऑब्वियसली व्लादिमीर पुतिन भी काफ़ी इनसे रिस्पेक्ट से मिलेंगे और ये कह रहे हैं कि मैं खुद पुतिन को बोलूँगा कि अब बस रोक दो ये वॉर, ठीक है तुम्हारे साथ गलत हुआ, NATO अगर तुम्हें प्रवोक ना करता तुम ये वॉर स्टार्ट ना करते, मगर अब बस बहुत हो गया है, दुनिया को नुकसान हो रहा है, इकोनॉमिक्स को नुकसान हो रहा है, ओवरऑल इंस्टेबिलिटी बढ़ रही है। तो देखते हैं इनकी विजिट किस तरीके से जाती है russia में और क्या व्लादिमीर पुतिन pope की बात यहाँ पर सुनते हैं या नहीं, क्योंकि pope ने ऑलरेडी russia का जो वर्जन है वो ओपनली दुनिया के सामने रख दिया है कि अगर NATO यूक्रेन को ना उकसाता, लिटरली russia के दरवाजे पर भौंकता ना, तो ये वॉर शायद स्टार्ट ना होती। ना वापस आते हैं अपने प्रश्न की तरफ कि ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप भारत ने किस कंट्री के साथ साइन कर रखी है, तो सही उत्तर इसका हो गया option option D is the right answer, Denmark. PM Modi recently Denmark गए भी हैं और यहाँ पर इन्होंने और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया है ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को with the country of Denmark. याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, किसी भी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक, यूपीएससी के लिंक पे क्लिक करो और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे यूपीएससी का यूनिक कॉम्बो पैकेज, जिसके अंदर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की तैयारी कर सकते हैं with a single purchase. Click करिए पिकअप प्लान पर और अगर आपके पास अभी टाइम है 2025-26 के आसपास आप एक जेन्युइन अटेम्प्ट देना चाहते हैं यूपीएससी का, तो जो 24 महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। बट जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली यहाँ पर यूज करिए code PD10 and the prices will start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.